वैसे तो नर्सरी पर मिनिएचर गार्डन कॉस्टली पड़ते हैं और आप उसको परचेज़ करके लाते हैं, लेकिन आप घर से कबाड़ से ही कुछ जुगाड़ करके एक miniature garden तैयार कर सकते हैं अपने घर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए और गार्डन को सजाने के लिए। मैंने पॉट भी नहीं ख़रीदा, एक ऑयल कैन से मैंने दो कट किए हुए हैं। एक पार्ट को हम miniature garden के पॉट के लिए यूज़ करेंगे और दूसरे पार्ट में तो मैंने सेंसिवेरिया ग्रो किया हुआ था, वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. ये देखिए मैंने इस तरीके का कंटेनर तैयार किया हुआ है, एक फ्लावर का लुक दिया हुआ है मैंने इसको और येलो कलर इनेमल लगाया हुआ है। इसके बाद ये सूख चुका। ये वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप प्लीज़ उसको देख लीजिएगा इसको तैयार करने का तरीका। पहले तो हम इस कंटेनर को थोड़ा सा और डेकोरेट करेंगे। ये है ब्लैक एक्रिलिक कलर, ये ट्वेंटी रुपीज़ की एक शीशी आती। फिर मैंने लिया ब्रश। ब्रश लेने के बाद अब क्या करना है कि मुझे यहाँ पर कुछ लाइनिंग्स ड्रॉ करनी है इस पेंट की हेल्प से। तो मैं पेंट करके बताती हूँ, मेरे हाथ में फ़ोन है। अब ये देखिए मैंने जब तैयार कर लिया है तब कुछ इस तरीके से लग रहा है। यहाँ पर मैंने कुछ ब्रिक्स का शेप दिया और कुछ एक्सेसरीज आप देखिए ये सामान जो मैं miniature garden में यूज़ करने वाली हूँ। तो ये एक मैंने यहाँ पर डोरी निकाली है, ये सीटी डोरी है और मैंने इसी को खोल लिया है। खोलने के बाद हम इसको यूज़ करेंगे। तो ये भी हमारे घर पर थी और वेस्ट थी, कुछ ख़राब हो गई थी तो मैंने इसको यूज़ कर रही हूँ अपने लिए। और फिर इसके अलावा आपको सीज़र चाहिए, एक डॉल, इसमें से ये जो रस्सी निकाली है वो ये है। और ये जो बच्चों के हेयर क्लिप्स पर होती है वो डॉल है। ये कंटेनर तो ऑयल कैन है ही, तो मैंने पेंट जो घर में मैं अक्सर मंगा कर रखती हूँ उसी को यूज़ किया। बिल्कुल फ्री ज़ीरो बजट में miniature garden बनाकर दिखाऊंगी आपको। तो यहाँ पर पहले हम बना रहे हैं एक लैडर सीढ़ी, तो जिसके लिए मैंने घर में ही पड़ी कुछ सूखी टहनियों को छोटा-छोटा तोड़ लिया है, जितनी बड़ी लैडर आपको चाहिए।
दूरी हो रही है। दूरी हो रही थोड़ा पास अरे अभी वो आ जाएगी।
और फिर देखिए रस्सी जो मैंने यूज़ की है वो तो आपको दिखाया कि मैंने कहाँ से ली है। तो ये सारा सामान घर में आपको मिल सकता है, मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल फ्री में। तो इस तरीके से ज्वाइन कीजिए लकड़ियों को और ये सीढ़ी बनकर तैयार हो जाएगी।
रहो बनाती रहो।
अब हम बना रहे हैं एक झूला, डॉल के लिए झूला, जो कि हम miniature garden में टांगने वाले हैं।
पूरा हाथ तुम हर चीज छुपा लेती हो। यहीं रहो यहीं पे बस।
तो फिर वो भी एक लकड़ी ली है मैंने और उसमें भी मैंने इसी रोप का यूज़ किया है।
कुछ इस तरीके से ये देखिए झूला तैयार हो गया। अब बारी आती है इसको पेंट करने की। तो रेड कलर का एक्रिलिक पेंट मेरी बेटी कर रही है इसके ऊपर। थोड़ी हेल्प तो बच्चे कर भी देते हैं। उसके बाद मैंने एक वायर लिया हुआ है, ये किसी चीज़ में निकला होगा। मैंने कुछ इस तरीके से इसको फोल्ड कर दिया और ग्रीन कलर से इसको हम पेंट कर देते हैं। इसको भी सूखने के लिए रख देते हैं। ये एक टोपियारी बनाने के काम में आएगा और टोपियारी के लिए मैंने जो प्लांट लिए हैं वो मैं भी दिखाऊँगी आपको। तो ये रहा इसका कुछ तैयार किया हुआ सामान जो कि बिल्कुल फ्री में मैंने तैयार कर लिया घर पर। मार्केट में भी मिलता है, लेकिन आपको ये सबकी कॉस्ट चुकानी होगी तो फिर वो मज़ा नहीं आता है। आप अपने गार्डन को सजाएँ और पैसा खर्च करें, फिर आपका टैलेंट किस बात का। तो चलिए पॉट रेडी है, झूला रेडी है, लेडर रेडी है। अब प्लांट्स देखिए, मैंने इसकी टोपियारी बनाने के लिए टर्टल वाइन को यूज़ किया है। ये मैं गार्डन से निकाल के लेकर आई हूँ। वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाती तो कटिंग वगैरह मैंने निकालते हुए नहीं दिखाया। चलिए वो तो आता ही है सबको। तो ये जड़ें इसकी पूरे में रूट्स आती हैं ना, तो आप इसको कहीं से भी ग्रो कर सकते हैं। तो मैंने जहाँ मिट्टी से इसको कट किया हुआ था वहाँ से जड़ें जड़ें कुछ इकट्ठा कर ली हैं और ग्रीन धागे का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है और इसको घुमा घुमा कर पूरे वायर पर हम इसको लपेट रहे हैं। देखिए इसको भी ग्रो करने में ये सकलेंट होता है और बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। इसके अलावा आप इसको इंडोर पर काफ़ी अच्छे से फैला सकते हैं, इसीलिए मैंने इसकी टोपियारी को बनाया है। तो बांधने के बाद कुछ इस तरीके से लुक आया है इसका, कितनी खूबसूरत ये लग रही है। इसको हम पॉट में इस तरीके से लगाने वाले हैं। अब बारी आती है कंटेनर को हम कैसी सॉइल से भरेंगे, तो चलिए मिट्टी बनाते हैं। इसको कवर कर देते हैं। पहले ड्रेनेज होल पर मैंने फैब्रिक का टुकड़ा बिछा दिया है इस तरीके से, ताकि मिट्टी हमारी हर जगह निकल निकल कर उस जगह को गंदा ना बनाए। अब सिर्फ पानी ड्रेन आउट होगा, मिट्टी नहीं। फैब्रिक बिछाने के बाद मैंने इसमें सूखे छिलके, पत्ते वगैरह कुछ डाल दिए हैं और मैं इसके नीचे डाली हूँ रिवर सैंड यानी कि मोरंग, जो पिंक कलर की रेत होती है, मोटी मोटी बिना छाने, ताकि पानी जो है ना बिल्कुल ना रुके। मैं सक्लेंट्स इसमें लगाने वाली हूँ और वाटरिंग भी मैं कम ही करूँगी। तो मिट्टी भी मैंने इसके ऊपर से डाल दी है। मिट्टी में भी मैंने अच्छा सा सैंड मिला लिया हुआ था, हाफ सैंड है और हाफ सॉइल है। इस तरीके से मैंने इसको लेवल पर सेट कर दिया। अब एक लकड़ी की हेल्प से हम इस पर होल बना लेंगे और टर्टल वाइन से जो मैंने टोपियारी बनाई है तो बिल्कुल सेंटर पर ना लेते हुए मैंने उसको साइड में लिया है ताकि हमें कुछ स्पेस मिल जाए और सारे सामान सजाने के लिए।
टोपियारी को मैंने फिक्स कर दिया है और ये जो स्टोन पेंटिंग मैंने की थी, जिसे कि लेडी बग बनाया था, फ्रॉक बनाया था, वो मैंने और एक हाउस बनाया था, वो मैंने इस पर सेट कर दिया। एलोवेरा का बेबी पप को मैंने इसकी साइड में ग्रो कर दिया है और अब मैंने हाँ इसमें जेड प्लांट भी लगाया है। ये सारे सक्लेंट्स प्लांट हैं। प्लांट को हमेशा ख्याल रखिए कि एक ही तरीके के प्लांट जिसको एक सी पानी चाहिए उस तरीके के आप रखिए। उसके बाद छोटे छोटे से पेबल्स स्टोन्स मैंने इसमें जो रास्ता होता है पत्थर का वो हाउस के आगे इस तरीके से बिछा दिए हैं। लेडर को यहाँ पर हैंग कर दिया है, मतलब उतरने के लिए इतने ऊंचे फेरी लैंड से। तो ये भी एक हमारी थीम ही थी। मैंने इसको जंगल लुक दिया हुआ है। एक्चुअली miniature garden जो होते हैं ना, एक थीम के साथ बहुत प्यारे लगते हैं। और झूला झूलती हुई डॉल अपने घर के आसपास सो क्यूट। फ्रॉक तो आजकल बरसात में निकल ही रहे हैं ना, और लेडी बग तो जंगल में प्लांट्स के प्लांट के आसपास होती ही है। और एलोवेरा भी इसमें, जेड प्लांट भी इसमें, और ये टर्टल वाइन बहुत खूबसूरत लग रही है। तो प्लीज़ वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।